हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, इस फेस्टिव सीजन आप एक नई कार लेना चाहते होंगे और एक ऐसी कार जो कि आपके लिए एक परफेक्ट हो। और बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये भी होता है कि कम प्राइस में ज़्यादा स्पेस हो, ज़्यादा पावरफुल इंजन हो और हमें जो है हमारी बजट जो है, हमारी पैसे जो है वो सही जगह पे लगे। तो आज मैं इसी वीडियो पे बात करने वाला हूँ, इसी टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। अगर आप एक 7 seater car खरीदना चाहते हैं जो कि आपकी बजट में हो, कम प्राइस में अच्छी 7 seater car हो, तो आप कौन सी कार को खरीदें। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ रेनॉल्ट की triber और यहाँ पे Datsun go plus की, जो कि दोनों ही 7 seater car हैं। लेकिन अगर इन दोनों में आपको किसी एक को खरीदना है तो कौन सी कार जो है आपके लिए वैल्यू फॉर मनी होने वाली है और कौन सी कार आप खरीदे। तो यहाँ पे मैं दोनों कार की बात करना चाहूँगा कि अगर आपको दोनों कार में से एक कार को खरीदना है तो आप कैसे इन दोनों कार में से एक कार को आप चूज करें। तो यहाँ पे अगर दोनों के इंजन की बात करें, अगर आप triber के इंजन की बात करते हैं तो यहाँ पे वो आपको 1 लीटर की इंजन मिलती है, पेट्रोल इंजन। और वहीं पे आप Datsun go plus की अगर आप बात करते हैं तो वहाँ पे आपको 1.2 लीटर की पेट्रोल इंजन मिलती है। तो दोनों के इंजन की बात करें तो इंजन में आपको Datsun go plus जो है वो आगे निकल जाती है। तो यहाँ पे इंजन अगर आप देखें तो Datsun go plus की अच्छी आपको मिलने वाली है, लेकिन यहाँ पे लुक वाइज देखें तो लुक अपने अपने हिसाब से दोनों की अच्छी है। यहाँ पे अगर आप कंफर्ट की बात करें तो कंफर्ट में यहाँ पे आ जाती है रेनो की triber, जो कि आपको Datsun go plus से कहीं ज़्यादा कंफर्ट जो है वो आपको देने वाली है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो स्टीयरिंग व्हील की सबसे पहले मैं बात करूँगा तो स्टीयरिंग व्हील में दोनों में ही आपको किसी भी तरह की कोई कंट्रोल्स नहीं दिए गए हैं इन दोनों कार में। और यहाँ पे अगर आप देखें इस कार के इंटीरियर की बात करें दोनों कार की, तो दोनों कार के इंटीरियर अगर आप देखते हैं तो Datsun go plus में आपको काफ़ी कम स्पेस जो है वो आपको देखने को मिलेगी। खास करके थर्ड रो में अगर आप देखते हैं तो वहाँ पे आपको 7 seater जैसी कोई फीलिंग्स नहीं आने वाली है। वहाँ पे आप देखें तो सिर्फ चाइल्ड के लिए थोड़ी सी स्पेस आपको दे दी गई है। यूँ कहें तो अब बूट स्पेस की जगह में वहाँ पे एक सीट जो है फ्लैट सीट आपको दे दी गई है, जिसे आप एडजस्ट भी नहीं कर सकते हैं। वहीं पे अगर आप triber को देखें तो triber की सीटिंग कंफर्ट जो है वो काफ़ी बेहतरीन है। आपको इंटीरियर में कहीं से भी कोई कमी नज़र नहीं आएगी और triber की आ, स्पेस जो है इंटीरियर की वो काफ़ी बेहतरीन आपको मिलेगी। वहाँ पे अगर आप देखें triber में तो आपको थर्ड रो तक आपको एसी वेंट्स जो हैं वो आपको दिए गए हैं। आ, पीछे की रो जो है वहाँ पे भी आपको एसी वेंट्स मिलते हैं, सेकेंड रो में भी आपको एसी वेंट्स मिलते हैं और फ्रंट में तो आपको मिलते ही मिलते हैं। लेकिन वहीं पे अगर बात करें आप Datsun go plus की तो वहाँ पे सिर्फ आपको फ्रंट में ही एसी वेंट्स मिलते हैं, जो कि थोड़ी सी आ, गर्मियों के दिनों में आपको थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। और अगर आप इंटीरियर, ऑल ओवर इंटीरियर की अगर आप बात करते हैं तो triber कहीं आगे निकल जाता है Datsun go plus से, क्योंकि triber की जो इंटीरियर है वो काफ़ी बेहतरीन आपको लगेगी। और जितने भी सीट्स हैं सभी को आप लगभग एडजस्ट कर सकते हैं और उसकी सीट की कंफर्ट जो है triber की बहुत ही बढ़िया है। हर तरह से आपको जो है स्पेस मिलने वाला है, बोतल होल्डर आपको हर जगह मिलेंगे, आपको एसी के वेंट्स जो हैं वो आपको मिलेंगे, आपको सीट की कंफर्ट जो है वो आपको अच्छे मिलेंगे। अगर आप triber को फाइव सीटर यूज करना चाहते हैं तो वहाँ पे थर्ड रो की सीट को आप पूरी तरह से निकाल सकते हैं और आसानी के साथ आप फाइव सीटर के रूप में triber को यूज कर सकते हैं। और जब आप थर्ड रो की सीट को निकाल देते हैं तो वहाँ पे बूट स्पेस भी काफ़ी अच्छी आपको मिलती है, जो कि आपके स्पेस के अनुसार से बहुत ही बढ़िया है। वहीं पे बात करें Datsun go plus की तो वहाँ पे आपको बूट स्पेस लगभग ना के बराबर मिलने वाला है, क्योंकि थर्ड रो की सीट जो है वो पूरी फिक्स सीट आपको मिलती है, वहाँ पे आप सीट को निकाल नहीं सकते हैं। और दूसरी बात ये भी है कि वहाँ पे सीट तो आपको नहीं निकलेगी और वहाँ पे स्पेस भी काफ़ी कम आपको मिलेगा। तो यहाँ पर अगर आप स्पेस की बात करें, अच्छी सीटिंग कंफर्ट की बात करें या फिर कार की लुक की बात करें तो मेरे हिसाब से triber जो है वो काफ़ी अच्छी लुक आपको देती है और स्पेस भी काफ़ी अच्छा आपको मिलता है। वहीं पे आप इंजन और परफॉर्मेंस की बात करें तो वहाँ पे आपकी Datsun go plus जो है वो आगे निकल जाती है, क्योंकि वहाँ पे 1.2 लीटर की इंजन जो है वो आपको मिलती है। प्राइस की अगर बात करते हैं, प्राइस थोड़ी सी आपको ज़्यादा लगने वाली है triber में अगर वेरिएंट टू वेरिएंट बात करें तो, लेकिन उस हिसाब से अगर आप triber को देखें तो वहाँ पे फीचर्स जो है कुछ आपको ज़्यादा मिलते हैं Datsun go plus से। तो इन सब बातों को अगर आप देखें और कार को देखें तो वहाँ पे मुझे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट, अगर आप एक सेवन seater car चाहते हैं तो वहाँ पे आप triber को ही खरीदें, क्योंकि वहाँ पे आप इमरजेंसी में जो है सेवन सीटर के रूप में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि इसकी इंजन की पावर जो है वो थोड़ी सी कम है, लेकिन उसे अगर आप एडजस्ट कर सकते हैं तो आपके लिए triber जो है वो वैल्यू फॉर मनी कार जो है वो आपके लिए हो सकती है, अगर आप एक कम प्राइस में सेवन seater car चाहते हैं तो। तो मुझे उम्मीद है कि अगर आप triber और Datsun go plus दोनों अगर आप देखना चाहते हैं तो आप एक बार इसका टेस्ट ड्राइव भी ले लें और आप जाकर खुद एक बार चेकआउट कर लें कि कौन सी कार जो है वो आपके लिए अच्छी होने वाली है। और मेरे हिसाब से तो लगता है कि triber ही वैल्यू फॉर मनी लगती है। और triber लेने से आपको होगा क्या कि अब जब चाहे फाइव सीटर यूज करें, जब चाहे आप उसको सेवन सीटर भी यूज करें। जबकि आप Datsun go plus अगर खरीदते हैं तो वहाँ पे ये ऑप्शन जो है आपको देखने को नहीं मिलती है। तो अगर आप कंफ्यूज हैं कि triber लें या फिर Datsun go plus लें तो मेरे हिसाब से आप triber को ही बाई करें। और थोड़ी सी पावर और पिकअप चाहिए और पीछे चाइल्ड के लिए अगर आपको सीट चाहिए तो आप Datsun go plus को लें। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिला होगा। तो मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।